Benjamin Netanyahu के जुडिशियल रिफॉर्म्स बिल्स के खिलाफ Israel में ज़बरदस्त प्रदर्शन हुए। प्रदर्शन तो वैसे पिछले 2 महीने से ज़्यादा से हो रहे थे, लेकिन जब वहाँ के डिफेंस मिनिस्टर गैलेंट को इसका विरोध करने पर Benjamin Netanyahu ने पद से हटा दिया, उसके बाद इस विरोध ने बहुत तेज़ी पकड़ ली। हर सड़क पर वहाँ पर नज़र आ रहा था किस तरह से प्रदर्शनकारी जो है वो सड़क पर उतरे हुए थे। एयरपोर्ट्स जो हैं बिल्कुल वो रुक गए, वहाँ पर कामकाज रुक गया। दुनिया भर के जो मिशंस हैं Israel के, जो दूतावास हैं, वहाँ पर स्ट्राइक हो गई, क्योंकि वहाँ के सबसे बड़े लेबर यूनियन ने ये कॉल दिया कि इस जुडिशियल रिफॉर्म के खिलाफ हमें स्ट्राइक करनी है। सड़कों पर प्रदर्शनकारी जो थे उसमें प्रोफेशनल्स शामिल थे, उसमें टीचर्स, स्टूडेंट्स, डॉक्टर्स, इस तरह के प्रदर्शनकारी शामिल थे। हाईवेज़ पर आ गए प्रदर्शनकारी, डिफेंस जो पर्सनल हैं वो इसका विरोध कर रहे थे। और इन सब विरोध के बाद नेतन्याहू ने फ़िलहाल इसे टाल दिया है। कहा है कि आगे अप्रैल में जब वापस पार्लियामेंट जो है वो बैठेगा वहाँ पर, तब इस पर डिस्कस करेंगे और इस पर आगे काम करेंगे। समझने वाली बात यह है कि आखिर ये जुडिशियल रिफॉर्म्स हैं क्या। हालांकि जुडिशियल रिफॉर्म्स को लेकर वहाँ काफ़ी समय से मांग हो रही है, लेकिन जिस तरह का रिफॉर्म ये है वैसे नहीं। ये भी समझना ज़रूरी है कि Israel का जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो लिखा हुआ नहीं है, इसलिए वहाँ पर सुप्रीम कोर्ट की पावर्स जो हैं वो सबसे ज़्यादा हो जाती हैं। लेकिन अगर जुडिशियल रिफॉर्म्स नेतन्याहू करते हैं तो जो 9 मेंबर कमेटी है जो कि जजों का अपॉइंटमेंट करती है, उसमें सरकार की मेजॉरिटी होती है और अपने मन मर्जी से वो जजों का अपॉइंटमेंट कर सकती थी। दूसरी बात यह है कि ऐसे भी पावर्स इस बिल में लाए गए हैं जहां पर अगर कोई ऐसा फैसला है सुप्रीम कोर्ट का जो सूट नहीं करता है तो सरकार उसे ओवरटर्न कर सकती है, उसे पलट सकती है। यानी एक तरह से सरकार का पूरा कंट्रोल जो है वो सुप्रीम कोर्ट के ऊपर होता है और इसी को लेकर वहाँ लोग प्रदर्शन कर रहे हैं, क्योंकि उनका ये मानना है, जानकारों के इस मानने के बहुत खिलाफ भी, कि नेतन्याहू सिर्फ अपने खिलाफ जो घूसखोरी और भ्रष्टाचार के मामले हैं उसके कारण ऐसा कर रहे हैं। लोगों का ये भी मानना है कि वहाँ पर जो एक ढांचा है लोकतंत्र का, उस पर इसका असर पड़ेगा और आगे आने वाले वक्त में ये खराब असर होगा, क्योंकि वहाँ रहने सहने का तरीका जो है वो बदल जाएगा। उसके अलावा सिक्योरिटी का मसला होगा, बाहर से इन्वेस्टमेंट का मसला होगा। इसके कारण प्रदर्शनकारी सड़कों पर उतरे। हालांकि नेतन्याहू इसको फ़िलहाल इस रिफॉर्म को, इसके बिल को हॉल्ट जो उन्होंने किया है, वहाँ पर फ़िलहाल राइट विंग का उनको सपोर्ट है जिसके साथ उनकी कोलिशन गवर्नमेंट बनी हुई है। लेकिन क्या ये सपोर्ट आगे भी रहेगा, क्योंकि राइट विंग का मानना है, जिनका सपोर्ट नेतन्याहू को है सरकार में, उनका मानना है कि ये जुडिशियल रिफॉर्म्स होने चाहिए। लेकिन फ़िलहाल अभी कुछ वक्त के लिए इन रिफॉर्म्स को, इससे जुड़े बिल्स को ज़रूर पोस्टपोन कर दिया गया है। दिल्ली से कादंबिनी शर्मा, NDTV India.